जेहिन इस वीडियो में हम समझते हैं कि उलका पिंड क्या होता है और रात में हमें तूटते हुए तारे क्यों दिखाई देते हैं और कब ऐसा वक्त आएगा जब हमारे लिए दिन 24 घंटा करना होके 30 घंटे का दिन हो जाएगा और कौन सा ऐसा उलका पिंड था जिसने इस दुनिया से डाइनासोर का अंत ही कर डाला आखिर वो कैसे अंत हो गया डाइनासोर इस प्रिथवी से देखें सौर मंडल में जो हता है न सूरज से सबसे नजदी की जो तारा है वो तारा बुद्ध है इसे हम लोग मरकरी कहते है उसके बाद सुक्र यानी वीनस है थार्ड नंबर पे हम आते है और थियानी प्रिथवी इसके बाद मंगल आता है मंगल के बाद ब्रियस्पती, मंगल और ब्रियस्पती के दोनों के और्बिट के बीद, इनके कख्छाओं के बीच ग्रहों के छोटे-छोटे टुकडे हैं सब, इन टुकडों को हम छुद ग्रह या एस्टोराइट कहते हैं, ये सौर मंडल पे बहुत जादी इफेक्ट डालत लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ये आपस में टकरा जाते हैं, आपस में टकराने से इनका डिरेक्शन बदल जाता है, और मंगल इन्हें अपनी और खीच लेता है, इन्हें आकरसित कर लेता है, मंगल अपनी और गृत्वा करशन के करान, लेकिन मंगल भी क्या है, गति-सील तो मंगल आकरसित करने के बाद अपने यहां से उठके चला जाता है, क्योंकि यह गदी कर रहा है, मंगल उठके यहां चला गया, अब यह पकलोलवा जो है यह आपका यहां से सीधे आके गिर जाता है प्रिथिवी पर, तो यह जो छुदगरा जो मंगल और ब्रिहस्पती की क रक्षा में था, आपस में टकराने और दिसा भटकने और साथ ही साथ मंगल के गुर्थवा करसंट दौरा खीच लेने के करद यह कहां चलाता है, इस डिरेक्शन में, और प्रिथिवी इसे अपनी और खीच लेती है, तो इसे कहते हैं हम लोग उलका पिंड, अगर यह प्र इसे लिए घ्रचा करने के लिए हमारे चारहों और है वायू मंडल एटमोस्टीर है हमारे उपर 60 किलो 느 मीटर मोटी हवाओं की परत है, यह हमारे लिए एक स्राइक्षा कवाच का काम करता है, यह अगर नहीं रहता तो हम सब मर जाते हैं, जब कभी general uphill में प्रवेश करता है तो इस पर हवाओं का फ्रिक्षाद इतना जादे लगता है इतना जादे आप ऐसे ही अंदाजा लगई नहीं है खुबी स्पीड ट्रेन चल रही उसमें से सर बाहर निकाले कितना हवाओं का दबाओ लगेगा खुबी इसलिए तो एरोप्लेन में, एरोप्लेन की खिड़की खुलती नहीं है, तो कुनों बाहर मूरी निकालेगा, फैका जाएगा, इतना तेज घरसान लगती है, बुले ट्रेन की में से आप बाहर नहीं जाग सकते हैं, इतनी स्पीड रहती है, और इन लोग की स्पीड हाग जार पूरी तरह जले बीना ही ये प्रिथिवी पर आके धवाक से गिर जाते हैं, जिने हम उलका पिंड करते हैं, ये जब प्रिथिवी के वायू मंडल में इंट्री करते हैं, तो पूरी तरह से जलने लगते हैं, ये जहां गिरते हैं, भीसर तबाही लेके चले आते हैं, तो य इने हम लोग कहते हैं light sour, light sour से क्या होता है, बहुत सारी रोसनी होने लगती है, ऐसी घटना अगस्त 2017 में हुई थी, जब भारत में चोटी कटुआ का हल्ला हुआ था, कि कोई आ रहा है महिलाओं का चोटी कट के चला जा रहा है, उसी समय एक और हल्ला हुआ था, कि अगस्त के महीने में एक ऐसा दीन आएगा, 11 अगस्त जब रात ही नहीं होगा, ऐसा नहीं था, रात होता, लेकिन उस समय घटना क्या होने वारी थी, light sour होने वाली थी, ये बहुत सारे छोटे छोटे उल्का पिंड गिरने वाले थे, और जब वो जलने लगते थे एक रोसनी होता, बह जलते हुए दिखाई देते हैं, जिने हम तूटता हुआ तारा कहते हैं, ये देख रहना ऐसे गिरता है, आप रात में आप भी देखे होंगे, तूटता हुआ तारा, ये उल्का रात है, इसे स्टोटिंग स्टार के नाम से जाना जाता है, आप रात के समय इस तरह से स्टो पूटलता रहा थोड़ी है यह तो छूद गरा है जो घरसाण से क्या हो रहा है गिर रहा है लेकिन जब कभी यह पूरी तरह जले बीना अब पूरी भाग से प्रिथवी पर गिर जाता है तो उसे हम लोग कहते है उलका पींड यह बिहार में मध्यपूरा के पास गिरा था यह यह क्या है उलका पींड है इसे दे दिया गया था उलका पींड को जब यह जल रहा है तो इसे कहते है उलका देखिए जल रहा है तो इसे क्या कहेंगे उलका और जल के जब यह पृथवी पर गिर जाता है तो उसे उलका पींड कहते है यहां मेटर आया मेटरॉइट के नाम होती तो आज प्रिथिवी हमारे जीने के लाइक है इसी उलका पिंड के कारण है इसका नाम था इजिप्टा ये बहुत ही दूर से आ रहा था ये इजिप्टा मंगल और ग्रहस्पती की कच्छा में था और आपस में तकराने से इसका डारेक्शन बढ़ला मंगल खीच के आग आज से लगभग 6 करोड साल पहले ये इजिप्टा नामक इतना बड़ा उलका पिंड गिरा और इसने पूरे प्रिथिवी का स्वरूप ही बदल दिया ये वर्तमान मेक्सिको के पास गिरा था ये मेक्सिको की खाड़ी के पास वर्तमान समय में गिरा था और पूरी तरह से बड़ा दिया था ये जैसे ये प्रिथूवी गिरा इकना बढ़ा था कि ये जल के खतम ही नहीं हुआ इसका लगभग 10 गुना जितना दिख रहा इस से 10 गुना बढ़ा था लेकिन कुछ भाग तो जल के खतम हो गयते जैसे ये गिरा बहुत बड़ा धमाका हुआ इतना भग भग 20 hydrogen bomb के बराबर था सोचिए atom bomb नहीं hydrogen bomb के बराबर ये धमाका था और इस धमाके के कारण प्रिथवी का जो उपरी परत था वो बिसपोर्ट करके उड़ गया अब आप बताए कोई building उड़ती है तो उसके तो इट पत्थर पूरे stone भी विखर जाते हैं और इसके प्रेचर हो गया 200 degree Celsius और इस एरिया के जितने डाइनासोर थें यहां के एरिया के वो सारे डाइनासोर मारे गए लेकिन ये तबाही का केवल एक ट्रेलर था असली तबाही तो इसके बात शुरू ही इतना भींसर धमाका के बाद लगभग 10 तिवरता का प्रिथवी पर भुक के मर गए और आपको पता है हम भुकम चेप्टर भी पढ़ा दिये हैं भुकम जब समुदर के पास आता है तो वो ले लेता है सुनामी का रूप और ये समुदर के पास ही आया हुआ था मैकसिको के खाड़ी में गिरा हुआ था जिस वज़ए से यहां भीषड कि माद भीष भीस और भूकम्प के साथ सुनामी भी आ गई और सुनामी की लहरे जो आई पूरे समुदर का पानी उठा के लिया के पटक दी और भीस और भूकम्प आया जितने डाइनासोर थे सारे के साइनेस डाइनासोर मारे गए और पृतिवी के अंदर का जितने ज्वाला मुखी थे वो बिस्पोर्ट करके उसमें से जहरीली गैसे निकलने लगी, रेडियेशन निकलने लगा, जिस वज़ा से जितने जीवजन्तु थे उस वक्त के मारे गए थे, सारी के सारे जीवजन्तु इन सारी घटनाओं का सिकार होकर मर गए, जो बच गए थे बड़े जीवजन्तु वो भूख मरी से मच गए, क्योंकि प्रिथवी पारब खाने के लिए कुछ बचा ही नहीं था, बचे तो केवल छोटे जीवजन्तु जैसे चुहे वगरा, जो कहीं छुटके बैट सकते थे, थोड़ा बहुत खा के जी सकते थे, और उसके बाद धीरे-धीरे मानों का आगे विकास हुआ, जब ये एजिप्टा नामकूलकापिन मेक्सिको की खाड़ी के पास टकराया था, तो प्रिथवी के टेक्टोनिक प्लेट में बहुत जादे हल चल हुई थी, और अफ्रीका के पुर्वी भाग में एक परवत का निर्माण हो गया, ऐसे टकराने के वैसे जटका के वैसे जैसे, आपका घर एक घर दूसरे घर पे गिरेगा, तो कहीं से एक ठो दिवाल निकल जाएगा, कहीं से कुछ हो जाएगा, वैसे यहाँ पर एक बहुत बड़ा परवत का निर्माण हो गया, जिसकी में अभी इसी के एरिया पर आपका किली मंजारो हो है, और यह रिफ्ट वैली है, अब इस परवत के निर्माण ने प्रिफ्वी के समूहिक सर्मरेशना को बदल दिया, क्योंकि प्रिफ्वी जो घुमती है, वो पस्चिम से पूरब डारेक्शन में घुमती है, यह पस्चिम से पूरब डारेक्शन में घुमती है, वो पूरी तरह से मरुवस्थल बन गया अब ये जगर रहने के लाइक नहीं हुआ धीरे-धीरे मरुवस्थल हो गया जिसे आज हम सहारा मरुवस्थल के नाम से जानते हैं और यहां बंदरों की बहुत जादे प्रजाती थी अब वो बंदरों को खाने के लिए जगा नहीं था तो वो बंदर अब जमीन पर उतरने लगे और इधर उधर जाके तलासने लगे खाने पीने की जादे तर खाने की चीजे जो थी वो कुछ नदियों के किनारे मिल रही थी यहां की सबसे फेमस नदी थी नील नदी उसी के अगल बगल में बंदरों की पर जाती थी लेकिन बंदर कभी सीधे नहीं खड़े हो पारे थे क्योंकि उनका गर्दन जो था वो एकदम साइड में था देखे जिस जानवर का गर्दन एकदम साइड में रहेगा न वो जल्दी सीधा खड़ा नहीं हो पाएगा जैसे यहां देखे गाय का गर्दन यह गर्दन है यहीं पर सर शुरू हो गया है गर्दन और सर एक सपाट रहेगा न तो सीधा नहीं खड़ा हो पाएगा क्योंकि स्पाइनल कौट को खोपड़ी के बीच से जाना है कुत्ता का देखे गर्दन और सर एक साथ में है पहले मानो का भी एक ही साथ था यहां देखे धीरे-धीरे मानो का गर्दन धसने लगा और जब यह मानो का गर्दन धसने लगा तो यह मानो सीधा खड़ा होने लगा क्योंकि गर्दन हमारे बीच में होना चाहिए तब ही सीधा खड़ा हो सकते है अगर गर्दन साइड में रहेगा ना तो हम सीधा नहीं खड़ा हो पाएंगे और जिनका गर्दन बीच में रहता है वही सीधे खड़े हो पाते हैं इसलिए हम लोग को तकिया लगाने की जरूरत पड़ती है तो मानो धीरे धीरे खड़ा होना चालू हो गया इसलिए अफरीक जागों कहते हैं क्योंकि यहीं से मानो की प्रजाती की शुरुवात हुई थी बंदर कपी से हम लोग आज जाके हम लोग होमो सेपियन यानि मानो का वर्तमान रूप लिए लेकिन अपने टॉपिक पर चलते हैं उलका पिंड पर इन उलका पिंडों ने तो पूरे के कक्षा में तो घूम रहे थे इनके आने का भी दो डारेक्शन होता है प्रिथिवी के यह घूमने का डारेक्शन है प्रिथिवी ऐसे घूमती है अगर यह प्रिथिवी के घूमने के डारेक्शन में आ रहे हैं यानि जिधर प्रिथिवी घूम रही है उसी डारेक्शन मे आ रहे हैं तो इन्हें मेटियोर यानि उलका कहा जाता है अब चुकि ये प्रिथिवी के डिरेक्शन में घुम रहे हैं नदी के बहाओ में चलेंगे तो आपका स्पीड यादे रहेगा इस वज़े से इनका स्पीड भायाना कराता है बहुतर किलोमीटर प्रती सेकेंड की जो आया तो है यही से लेकिन ये प्रिथिवी के डिरेक्शन के विपरीद दिशा में इंट्री मार रहा है तो जो प्रिथिवी के विपरीद दिशा में इंट्री मारता है उसे हम लोग उलका नहीं कहते हैं उसे हम लोग कहते हैं बोलाइट और बोलाइट का स्पीड कम हो ज मारेगा हवाओं के घरसण से जलने लगेगा जादे चमकीला उलका दिखेगा कि जादे चमकीला बोलाइट दिखेगा देखेगा यहाँ समझे अगर हम गाल अपना इधर ले जा रहा है और इधर से अगर मारे तो कम चोट लगेगा पता चला गाल इधर ले रहा है इधरे मार इसे कहने उल्काफींड मेटिरॉइट कहते हैं लेकिन जब कभी यह बोल्ाइट पूरी तरह से जले बीना पृतिवी पे गिर जाएगा तो इसे उलका पीन ना काके इसे टेक्टाइट कहते हैं इसे क्या कहते हैं टेक्टाइट तो यह यहाँ पर है जब यह यहाँ पर है तो छुद्र का लाएगा जब यह हावा में है और प्रिथिवी के डारेक्शन में है तो घूमने के डारेक्शन में तो इधर में डारेक्शन उल्टा है तो बोलाइट का लएगा लेकिन अगर को उलका इज इंधी को रएगा200 गर में देयर और सीमिएCS 2L तो ऐसा गढ़हा जो किसके द्वारा बना है इस ट्राइट द्वारा बना है उसे क्या कहते है क्रेटर और वह चाहें इस डायरेक्शन से उलका से बने चाहें वह बोलाइट से बने वह क्या कहा लाएगा गार यह अंतर समझेगा जब आप मेंस पेपर लिखेगा तो पूरा अ पोजी direction में लेकिन चमक जादे, ये दोनों गिरेंगे तो गढधा करेंगे, ऐसे गढधे को हम क्या कहते हैं, क्रेटर कहते हैं, और ऐसे क्रेटर में जब पानी भर जाता है, तो ऐसे जील को हम क्रेटर जील कहते हैं, जैसे देखिए, ये जो एक गढधा है, तो ये गढधा ह में है जिसका नाम है लोनार जील यह बहुत बड़ा जील है इतना बड़ा है कि दिके नहीं सहर बसा हुआ है इतना में सहर है इतना में जील है बहुत बड़ा जील का निर्मार किया है यह लोनार जील अभी यह मई के महीने में लोनार जील का पानी सफेद लाल हो गया था पर तो CBSC बोड़ वाला घूमने गया है सब, यहाँ पे, यहाँ पे, एरिजोना में, सब CBSC वाला है सब, बहुत घूमता है सब CBSC वाला, अब किसी ना किसी चीज का, तो साइड इफेक्ट पढ़ता है, तो इस क्रेटा, यह जो उलका पिंड गिर रहा है, यानि यह मेटर और मेट जाते हैं, तो यह रेड कलर के रहते हैं, जिस वज़ा से, जब यह प्रित्वी पर धीरे-धीरे आते हैं, तो उसे लाल वर्सा करते हैं, रेड रेन करते हैं, आप confusion मत होजेगा, एक होता है आपका acid rain, acid rain कब कहते हैं, कि जब परदूसर्ण जादे हो, और धूलकण जादे ह हो जाता है, तो हवा में वो धूलकण मिल जाते हैं, जब बारिस होता है, तो वो धूलकण साथ में आने लगते हैं, तो वर्सा का जल जो होता है, 7 pH का नहों होकर, उस पर दूसर के करण 5 या 5.5 pH का हो जाता है, तो इसे कहते हैं, acid rain, सन्मया गे की नहीं कहते हैं, तो अब सूद जल यानि डिश्टील वाटर सूद रह गया है क्योंकि हवा में इतनी गंदगी है तो गंदगी के करण हवा का जो पी एच मान घट जाता है जिस वजह से वह एसीड लगने लगता है हलका सा तो उसे क्या कहते है एसीड रेन कहते है जबकि इटली में एक बारिस होती है जिसे हम लोग blood rain कहते है रक्त वर्सा देखे इटली यहाँ साहारा मरूस्तल से हवाएं चलती है न तो उसमें बालू की मातरा आजाती है और जब यह भूमद सागर को पार करके इटली में बरसती है तो बारिस में से बालू भी बरसता है तो दूर से लगता है लाल रंग का बारिस होती है रक्त वरसा नहीं होती है रेड रेंड इससे ग्लोबल वार्मिंग होने लगता है यानि टेंपरेचर प्रिथवी का बढ़ने लगता है आप देखें न इतने जादे उलका पिंड इंट्री मारेंगे मेट्रोइड और वो जलने लगेंगे जलेंगे तो टेंपर प्रिथवी पर रह जाता है और अगर ये नहीं जले उलका पिंड बन के प्रिथवी पर धवाक से गिर गए तो भी प्रिथवी का मास जो है वो दरबेमान बढ़ जाता है और प्रिथवी का मास बढ़ रहा है और किसी चीज का जब मास बढ़ता है तो उसकी ग्रेविटेशन पावर बढ़ने लगती है तो प्रिथवी का गुर्तवा कर्षण पहले की तुल्ला में अब जादे बढ़ रहा है क्योंकि उसकी मास बढ़ रहा है किसके वज़े से उलका पिंड के वज़े से अगला इफेक्ट क्या पढ़ता है अगर कोई चीज घूम रही है जैसे हम इसे लाद दीजेगा ना 4-5 किलो का समाल लाद दीजेगा तो हमारी स्पीड घट जाती है तो ये एक्ष्ट्रा बोज ही तो है जो प्रिथवी पर आके गिर रहा है जिस वज़े से प्रिथवी की जो घूमने की रफ्तार है वो घटते जा रही है क्या हो ये घट रही है तो आज से लगभग 900 मिलियन पहले प्रिथवी बहुत तेज घूमती थी तो 18 घंटे का ही दीन होता था अभी थोड़ा लूसूर लूसूर घूम रही है तो लूसूर लूसूर घूमने से दीन अभी 24 घंटा का हो गया है हम तो चाहते हैं कि एतना दहीमा घूमे प्रिथवी कि दीन तीस घंटे का हो जाए लेकिन 900 मिलियन के बाद ये दीन तीस घंटे का होगा 30 घंटे का हो जाता है तो कितना बढ़िया रत चेए गंटा में काम कर लेते बाकी 24 घंटा में अपने अप्लीकेशन पर पढ़ाओ यूटूब पर पढ़ाओ कहीं व पढ़ाओ सम्झा दीने छो जुकी हुई है तो इसका अगला इफेक्ट ना इसके जुकाव पर पड़ता है कोई चीज जुका है और ला दिया इसे और ला दिया इसे तो और जुक जाएगा तो आज से लगवग मतलब कई साही एक तालीस या बयालीस हजार साल पहले प्रिथवी महज 21 डिगरी पर जुकी तो अब दुबारा अगर गरना होगा जिस तरह से हिमाले 8848 से माउंट एवरेस्ट की उचाई 8850 हो गया वैसे अब प्रिथवी लगवग 24 डिगरी पर इंकलाइंड कर रही है इसी उलका पिंडों के वजह से और लास्ट तो आपको पता ही है कि इस पर क्या होता है क्रेटर बन जाते हैं गड़हा बन जाता है जहां गिरेगा वहां क्या हो जाता है गड़े का निर्माड कर देते हैं अब आगे समझते हैं देखिए ऐसा नहीं है कि उलका पिंड का असर केवल यहां पड़ेगा कुछ उलका पिंड तो मंगल पर भी गिरते हैं तो वहां कोई रहता ह कि गिरेगा किस पर बुद्ध ग्रह पर मरकरी पर, और किस पर गिरेगा सुक्र ग्रह यानी वीनस पर, अब आप एक कुश्चन बताएए, बुद्ध और सुक्र दो ऐसे ग्रह हैं, जिनके पास कोई भी satellite यानी चंद्रमा यानी उबगरा नहीं है इनका उबगरा कौन ले गया आप कमेंट करके अंसर दिजेगा वीडियो रोब कर देखे इनके जो उबगरा थे वो size में बहुत छोटे थे गरा तो बड़े होते हैं उबगरा यानी satellite छोटे होते हैं और यहूरी के बहुत जाधे करीब थे तो शूरी घीच के अपने में फूंक के जरा दिया इसको, तो इसके पास भी उपगरा थे , लेकिन उपगरा बहुत छोटे थे इसलिए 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 नहीं घीच पारा रहा है अब आगे हम आपसे question पूछते हैं, कि यहां से यह छुद ग्रह उस पर जा रहा है, एस्टोराइड, जादे गढधा किस पर बनेगा, बुद्ध पर जादे गढधा बनेगा, कि सुक्र पर जादे गढधा बनेगा, देखे, आप answer देंगे, कि सर यह करीब है, इस पर धबाक स कोई परत नहीं है, कोई भी वहाँ atmosphere नहीं है, जिस वज़े से यहां धबाक धबाक गढधा बनेगा, और सुक्र के चार ओर atmosphere है, यह अलग बात है कि उसकी हवाओं में oxygen नहीं है, carbon dioxide है, sulfur dioxide है, जिससे हम सून कर जिंदा नहीं रह सकते हैं, तो इस पर भी वायू मंडल है, ले इसलिए भाण भाण गढधा बनेगा, यह question पूछा भी है, कि सबसे जादे गढध है, किस गरह पर है, तो बुद्ध पर है, उसके पास कोई वायू मंडल ही नहीं है, अब वायू मंडल यानि हावा नहीं रहेगी न, तो सूरज की गर्मी को रोक के रख भी नहीं पाएगा आएगी गर्मी लेकिन चली जाएगी, इसलिए यह सूरज के सबसे करीब होने के बावजूद भी सबसे जादे गरम गरह नहीं है, सबसे जादे गरम गरह सूकर गरह है, यह सबसे जादे गरम है, जिस वैसे सबसे जादे चमकीला है, चमकता है, तो सबसे जादे सुन्दर ह रखता है तो प्रित्वी की बगिनी, प्रित्वी की नानी, प्रित्वी की सौतन, प्रित्वी की जुड़वाद, जितना नाम है सब सुसुरा सुक्र का नाम है, समझ जागे हैं? तो ये जादे गरम है, क्योंकि इसके पास वायू मंडल है, ये गर्मी को लेता है और क्यों नहीं है और किसका temperature इन दोनों में जादे है अब बात करते हैं हम चंदर्मा की कि भया कहीं इस चांदे पर धवाग गिर जाएगा तब चांद का क्या होगा देखिए दुरभाग वस ये चांद पर भी गिरते हैं और बहुत जादे मातरा में गिरते हैं क्योंकि मंगलव घीच के भाग जाता है और उसके बाद आता है प्रितिवी धवाग से गिर जाता है और बीचारे हमारे चंदर्मा जी इस चंदर्मा पर वायू मंडल भी नहीं है हवाएं भी नहीं है धवाग धवाग गिरता है चंदर्मा पर तो चंदर्मा पर क्रेटर बहुत जादे बना इतना ना गड़हा गुड़ी चंदर्मा पे बना है ना कि देखेंगे तो केवल गड़हा है इन गड़हों को क्या कहा जाता है क्रेटर कहा जाता है तो इसमें बहुत जादे मात्रा में क्रेटर बने इन क्रेटर में सूरी का प्रकास जादे अंदर नहीं जाता है आपकी बते चांद्रमा उतारे जाती हैं इससे शुर्य जादे तर गढ़हवे में गीर जाते हैं और वो अपने संपर कोखो देते हैं तो चांद्रमा की सतह अगर आप से कोई कअ दे तो बराबर नहीं है वो कैसा है गढ़हा-गढ़ही है और इन गड़ों में चंद्रमा पे सुरी का प्रकास नहीं जा पाता है, जिस वज़े से ये गड़ें जो होते हैं, वो धुधला दिखता है, तो चांद जो है न, वो धुधला दिखता है, तो लोग कहते हैं, चांद में दाग है, कोई अलग-अलग कहानिया सुनाता है, अलग दाग की तर रहो जाता है, वैसा ही चंदर्मा पर भी है, यहाँ कोई दाग वगरा नहीं है, उस गढ़्धे में प्रकास न जाने के वज़े से थोड़ा सा धुदला दिखता है, इंगलिस में इसे क्या कहते है, मून कहते हैं, और हिंदी में चंदर्मा, उर्दु में क्या कहत इसे महताब कहा जाता है कहते हैं कि मेरी निगाह ने ये कैसा ख्वाब देखा है जमी पे चलता हुआ महताब देखा है समझे आगे कि नहीं और यूटूब है इस पर थ्वासा साहिरी कम होना चाहिए हमको लगा अप्लिकेशन है चैंदरमा का बहुत महता है सचुरा बचपन में मम्मी क्या कहती है कि चंदा मामा बचपन में क्या कहती है चंदा मामा और वही लड़कवा जब बड़ा हो जाता है तो मम्मी कहती है चांद सी दुलहन लाएंगे अरे ससूरा तुने इसका मतलब तु मामा को दुलहीं बना रही है अरे भाले तो ये कहने के लिए चंदा मामा दूर के पुगा पकाये खीर के अभी तो हाल ही में करवा चौत भी था है करवा चौत में पतनी अपने पती को चलनी में देखती है फिर चांद को देखती है और गल्फ्रेंड अपने बॉइफ्रेंड को चैचनी में देखती है क्योंकि उसका पावर कम है तो फिर ये समान भी छोटा होना चाहिए यह वाला I hope आप इसको समझ गया होंगे चंदरमा की जो phases होती है कला है कि चंदरमा कभी आधा दिखता है कभी पूरा दिखता है कभी पूरा full voltage में दिखता है यह सब चीजे यह तो हम application में आपको पढ़ाई दिए आपको application में हम चंदरमा के प्रकार भी बता दिये थे कि new moon क्या है full moon क्या है super moon क्या है और blue moon तक पढ़ा दिये थे अब आपको application पे बचा हुआ था red moon पढ़ाना अब यह red moon आपको application में मंडे के दिन में पढ़ा देंगे दो सूचना सुनिये देखें geography का admission close कर दिया गया था लेकिन बहुत सारे लड़के छूट गया थे और class लेते समय application पे सब यही कहता है सब सार admission थड़ा open कर लिए तो यह जो दिपावली आ रही है तो इसके औसर पर हम यह geography का admission open कर रहे हैं आप उसमें जाके minimum fee में geography, topography, astronomy, astronomy, geology total cheese कर सकते हैं पूरा portion उसमें से आप एकदम group D से लेके UPSC तक का complete आप देख लेंगे आप ऐसे भी topic देखके तो समझते ही कितना है तो आप उसमें जाके ले सकते हैं अभी भी उसका admission भी कितना 200 रखा गया है, पहला सुच नहीं है जल्दी लेजिए का यह कभी भी बंद हो सकता है क्योंकि server पे जादे भीड नहीं करना है वरना धीमा चलने लगता है server दूसरी बात कि जो लोग call करकर के office team को परिशान कर दी है कि खांसा से कहिए हमारा थोड़ा सा sponsor कर दे, भाई हमें किसी का sponsor नहीं करते है न हम यहाँ परचार नहीं कर सकते किसी का और दूसरा हम कहीं नहीं जा सकते हमें कोई ले नहीं जा सकते है आप कीमत की बात छोड़िए हिंदुस्तानी है, हमें प्यार से बुलाया जाता है खरीद तो कोई नहीं सकता है हमें जिसके region भी है आगर हमको कोई करोड में खरीदेगा तो कल को वो हमारी fees 200 रुपय तो रखने नहीं देगा फिर गरीब लड़के मारे जाएंगे इसलिए आप इसको समझेंगे admission जल्दी से लेना होगा जिनको लेंगे वरना ये फिर बंद हो जाएगा मिलेंगे next class में जाहें